आज इनका आरोप ये साबित करता है कि माननीय महेंद्र राजभर जी का एक कदम इनको उखाड़ फेंकेगा। आज ये लोग जो पोस्ट डाल रहे हैं, इनकी बौखलाहट, इनकी घबराहट साफ़ दिख रही है। अभी तो महेंद्र राजभर जी गए भी नहीं तो इन लोगों ने कहीं से पुराना फ़ोटो लगा करके वायरल कर रहे हैं। कहीं ना कहीं ये डर चुके हैं कि महेंद्र राजभर जी अगर कदम रख दिए वहाँ तो हम लोगों का जो भी संगठन है बोरिया में बंद करके बनारस पहुँच जाएगा।
परिचय।
रामजीत राजभर सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी के जिला अध्यक्ष हैं जनपद मऊ के।
महेंद्र राजभर का वीडियो वायरल किए हैं अरुण राजभर और कहे हैं कि ये सपा से मिल गए हैं और राजभर समाज को बर्बाद कर रहे हैं।
देखिए, एक बात बता दें, ये मंगरू की कहावत है कि खाता न बही, खाता न बही, आज मंगरू का बेटा कहे हुए सही। ये राजभर समाज जान रहा है। और रह गया सवाल, ये राजनीतिक राजनीतिक मामला होता है जब मंगरू कभी सपा के चाय पी सकते हैं, कभी भाजपा के चाय पी सकते हैं, कभी जो है बसपा के चाय पीने के लिए लाइन लगाते हैं। तो ये राजनीतिक है, हम भी तो कहीं ना कहीं जाएँगे। अकेले हमने सरकार नहीं बना सकता है, ना वो मंगरू सरकार बना सकते हैं। अगर मंगरू कहीं लाइन लगाए हैं तो हम भी कहीं लाइन लगाएँगे। हमको, हमारे संगठन को माननीय महेंद्र राजभर जी की ताकत को देखते हुए सपा भी हमको बुला रही है, भाजपा भी बुला रही है, बसपा भी बुला रही है, कांग्रेस भी बुला रही है। मंगरू अपने चक्कर में पड़े कि हमको कोई पूछेगा कि नहीं पूछेगा। ये भाजपा में जाए तो पहले ये बताइए, आप लोगों के चैनल के माध्यम से बोलते हैं कि मैं कहीं भी जाके चाय पी सकता हूं। तो ये मंगरू का बेटा जो कह रहा है कि नहीं, ये सपा में जाकर के सपा कार्यालय पर जो वीडियो वायरल किया है, मैं मंगरू से पूछना चाहता हूं कि ये जो बलिया में इन्होंने रैली कराया महिला सम्मेलन, वहां मंगरू यही कहे थे बलिया में कि मैं महिलाओं को पचास पचास परसेंट आरक्षण दिलाऊंगा। वो बलिया का फोटो लगा करके और यहाँ आपके मऊ का फोटो लगा करके ये मंगरू का बेटा दिखा रहा है कि हमारी पांच हजार की भीड़ है। मैं मंगरू के बेटा से पूछना चाहता हूं, अरुण से, कि आप बताओ, यहां अगर सही बताओ कि कितनी भीड़ थी, इसकी औकात नहीं है। और ये लोग भीड़ लाए थे अंबेडकर नगर से, श्रावस्ती से, गोंडा से, बहराइच से, लखीमपुर से, फिर मिर्जापुर से, आपका जो है कि कानपुर से, इलाहाबाद से, यानी बलिया से, गाजीपुर से, देवरिया से, मैंने पूरे प्रदेश से इन्होंने बस लगवा लगवा करके अब भीड़ मंगाया था। मैं मंगरू से पूछना चाहता हूं, 27 अक्टूबर 2002 से पार्टी बनी, आज तक एक रुपया ये व्यक्ति किसी गाड़ी के लिए नहीं देते थे और राजभर से चंदा मांगते थे। आज इन्होंने साबित कर दिया कि मैं भाजपा में गया और भाजपा से पैसा लेकर के इन्होंने पूरे प्रदेश में बस लगाने का काम किया है। ये साबित कर दिए मंगरू। और मंगरू की जब पैर तले जमीन खिसक रही है और इनको कहीं ना कहीं डर सता रहा है कि कहीं हम अगर एक कदम कहीं रखे और दूसरा का कदम माननीय महेंद्र राजभर जी रख देंगे, सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी रख दिया, तो ये जान लीजिए कि इनकी बोरिया बिस्तर बन करके और बनारस के काशी विश्वनाथ जी के मंदिर पर बैठा करके इनको भिक्षा मांगने की ट्रेनिंग हम लोग दिलवाएंगे।
अ, मैं सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी से प्रदेश सचिव सुरेंद्र पासवान बोल रहा हूँ।
आज महेंद्र राजभर का एक वीडियो अरुण राजभर वायरल कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि ये सपा नेता से मिल रहे हैं लगातार और सपा से मिल करके पार्टी को तोड़ने का प्रयास किया।
बिल्कुल, हमारे माननीय नेताजी जो है महेंद्र राजभर जी किसी भी पार्टी के यहाँ जा सकते हैं क्योंकि चुनाव नज़दीक है और हम लोग जो है कि पूरे दमखम से पूरे प्रदेश में चुनाव लड़ेंगे।
का हो? बोला बोला बोला।
ठीक है, आज हमारे लिए सारे दरवाजे खुले हैं, सपा, बहुजन, भाजपा, सारे दरवाजे खुले हैं, कांग्रेस, हम किसी के यहाँ भी जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
जी दादा हाँ
लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी कुछ ही दिन पहले अभी माननीय मंत्री जी ओमप्रकाश राजभर जी, तो वो जो है कि भाजपा में जो है कि अभी दिखे हैं, ब्रजेश पाठक जी के साथ दिखे हैं, अभी स्वतंत्र देव सिंह के साथ दिखे हैं, और अभी ये पूरे प्रदेश में ये हल्ला है कि ये भाजपा की बी टीम है, ये भाजपा की बी टीम है।
हाँ। Abhishek के कुल उन्हीं के कमवा करे के होई। उन्हीं के कहना कुल कमवा करे के होई। हाँ हाँ नहीं हम हमसे हमसे ना कहे कमवा उन्हीं के कुल करे के
तो वो करें तो रासलीला और हम करें तो करेक्टर लीला, ये तो नहीं चलेगा। माननीय मंगरू को ये समझना पड़ेगा कि आज राजभर समाज जाग चुका है और उनके साथ कोई भी नहीं है। अभी कुछ ही दिन, अभी एक दो दिन की बात है, अभी मऊ में महिला महिलाओं की रैली उन्होंने किया था, जिसमें मऊ जिले की महिलाओं की संख्या नगण्य के बराबर थी।
राती के बात होई राती
कोई श्रावस्ती से आया था, कोई बस्ती से आया था, कोई कुशीनगर से आया था, कोई अंबेडकर नगर से आया था, यहाँ की संख्या ही नहीं थी। जब भी भीड़ जुटा जुटाना होता तो बाहरी भीड़ ये दिखा करके और राजभर समाज को ये बेचने का काम कर, करते हैं माननीय नेताजी। मैं मंगरू को ये सीधे सीधे बताना चाह रहा हूं कि अब राजभर समाज जाग चुका है, अब बच्चा बच्चा जाग चुका चुका है, ओबीसी जाग चुका है, पिछड़ पिछड़ा दल जाग चुका है, अब इनकी नहीं चलेगी। जब भी चुनाव आता है तो बड़ी रैलियां करके, भीड़ जुटा करके, भीड़ दिखा करके और पार्टियों से गठबंधन करते हैं, टिकट का बंटवारा करते हैं, पैसा की खरीद खरीद फरोख्त करते हैं।
अब समाज जाग चुका है, आज इनके पैरों तले ज़मीन खिसक चुकी है, समाज इनके साथ नहीं है। मैं पूरा चैलेंज करता हूँ, दावा है मेरा कि आज माननीय अरुण राजभर, माननीय ओमप्रकाश राजभर जी, मैं आपको दावा करके बताता हूँ कि आप अकेले दम पर एक चुनाव लड़ करके दिखाइए, आपको अपनी औकात पता चल जाएगी कि हाँ वास्तव में राजभर समाज आपके साथ है भी कि नहीं है।
ये अरुण राजभर तो कह दिए कि खुलासा हो गया कि सपा ही फोड़ रही है, महेंद्र राजभर सपा के आदमी हो गए।
गठबंधन तो उन्होंने ही किया, जब भी चुनाव आता है तो भीड़ जुटाते हैं, भीड़ जुटा करके समाज को बेचने का काम करते हैं, भीड़ दिखाते हैं और दिखा करके अब सीटों का बंटवारा करते हैं और सीटें बेचते हैं।
जो महेंद्र राजभर पर आरोप लगा उसको क्या कहेंगे?
महेंद्र राजभर जी समाज के, राजभर समाज के सच्चे और अच्छे सच्चे नेता वही हैं। आज पार्टी की नीतियों को जो 2002 में सुहेलदेव सुहेलदेव पार्टी ने जो है कि नींव रखी थी, उस नींव को लेकर के कोई चलने का काम कर रहा है तो आज माननीय महेंद्र राजभर जी चल रहे हैं और उस उन्हीं की नीतियों तक जन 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 तक हम लोग और हमारा पूरा गठबंधन पहुंचा रहा है।